नमस्कार फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में। फ्रेंड्स, world history के इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट टॉपिक्स को हम बारी बारी से कवर कर रहे हैं। तो बहुत से टॉपिक्स जैसे कि अमेरिकन रिवॉल्यूशन और फ्रेंच रिवॉल्यूशन, इनको हम कवर कर चुके हैं पहले के वीडियोज़ में। और इस वीडियो में ये दूसरा वीडियो है इंग्लैंड के glorious revolution से संबंधित, इंग्लैंड की gouravpurn kranti से संबंधित। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्रांति रही थी ये, बिना रक्तपात के। सभी क्रांतियों में रक्त बहा था, जितनी भी क्रांतियां हुई हैं, लेकिन ये rakthin kranti थी। काफ़ी सारे बदलाव हो गए थे इंग्लैंड में, राजतंत्र की जगह एक तरह का लोकतंत्र स्थापित हो गया था, लेकिन कोई भी रक्तपात नहीं हुआ। तो इसके बारे में डिटेल से हम देखेंगे इस वीडियो में। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस भी करेंगे, one liner questions भी और डिटेल्स भी देखेंगे कुछ। तो आप ध्यान से देखिए पूरे वीडियो को। तो फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन देख लेते हैं, आप खुद से भी आंसर देने की कोशिश कीजिए सभी क्वेश्चंस की। 1688 ईस्वी में ingland ki kranti के समय इंग्लैंड का शासक कौन था? तो उस समय किन का राज था इंग्लैंड पर? 1685 में ये इंग्लैंड का शासक बन गया था। ये था जेम्स द्वितीय, जेम्स सेकंड उस समय इंग्लैंड का शासक था। और इन्होंने राजपाट अपना हाथ धोना पड़ा था, इनको भागना पड़ा था फ्रांस में, क्योंकि ये कैथोलिक मत का अनुयायी था और उसको कट्टर समर्थक था ये इसका, इसी कारण ये क्रांति हुई थी प्रोटेस्टेंटो मत के जो पालक थे उनके द्वारा। gouravpurn kranti के पश्चात इंग्लैंड का राजा कौन बना था? विलियम वहाँ का राजा बना था। विलियम इनकी पुत्री थी जेम्स द्वितीय की, मैरी, उनका पति था विलियम। विलियम यहाँ का राजा बना था। इसके बाद अगले प्रश्न देख लेते हैं। जेम्स द्वितीय की मृत्यु हुई थी, ये भागकर फ्रांस में चला गया था, मैंने आपको बताया क्रांति के दौरान अपनी जान बचाने के लिए। जेम्स द्वितीय की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? फ्रांस में। फ्रांस में जो उस समय जो राजा था लुई चौदहवें, जि-, जिसके कर्मों के कारण फ्रांस की क्रांति हुई थी। बाद में लुई सोलहवें के शासनकाल में उन उसके पास इन्होंने शरण ली थी। वो भी कैथोलिक, रोमन कैथोलिक मत का अनुयायी था। फ्रांस में इसकी इनकी मृत्यु हो गई थी। अधिकारों का बिल पारित किया गया, कब पारित किया गया? सेवनटीन सिक्सटीन एटी नाइन में अधिकारों का बिल पारित किया गया। और जेम्स द्वितीय की पत्नी का नाम क्या था? Mary of Madonna. Mary of Madonna इनकी पत्नी का नाम था, जेम्स द्वितीय की पत्नी का नाम। और अगला देख लेते हैं फ्रेंड्स, जेम्स द्वितीय की छोटी पुत्री का नाम क्या था? राजकुमारी एन। ये थी जेम्स द्वितीय की छोटी पुत्री और मैरी थी इनकी बड़ी पुत्री, जिन्होंने बाद में राज किया था। और सोलह सौ अठासी ईस्वी में फ्रांस का शासक कौन था? उस टाइम, जिस टाइम glorious revolution इंग्लैंड की गौरवपूर्ण क्रांति चल रही थी, उस समय कौन था फ्रांस का शासक? लुई चौदहवें, जिसने क्या कहा था? मैं ही राज्य हूँ, मैं ही फ्रांस हूँ और मैं जो भी कहूँगा वही कानून है। ये बात इसने कही थी लुई चौदहवें ने। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स टेस्ट एक्ट से संबंधित है। तो टेस्ट एक्ट के बारे में थोड़ी सी डिटेल देख लेते हैं, आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा ये पढ़ते ही कि टेस्ट एक्ट वास्तव में क्या था। टेस्ट एक्ट क्या था, इसको समाप्त करने का प्रयास किसने किया था? जेम्स द्वितीय, जो उस समय शासक था, और यही था क्रांति का कारण, मुख्य कारणों में से एक था। तो इसके बारे में देख लेते हैं क्या था ये। जेम्स द्वितीय कैथोलिक धर्म कैथोलिक धर्म का कट्टर समर्थक था। वह इंग्लैंड में कैथोलिक धर्म को पुनः स्थापित करना चाहता था। सोलह सौ तिहत्तर में कोई टेस्ट एक्ट पारित हुआ था इंग्लैंड की संसद में, टेस्ट एक्ट पास किया गया था, जिसके अनुसार अब कैथोलिक मत का कोई भी अनुयायी सरकारी पद प्राप्त नहीं कर सकता था। और उसमें क्या प्रावधान था कि जिस धर्म को जो राजा जेम्स द्वितीय मानता था उस धर्म के, उस मत के कोई भी, ये ईसाई धर्म का मत था फ्रेंड्स, तो इस मत के कोई भी व्यक्ति सरकारी पद को नहीं प्राप्त कर सकेगा। लेकिन इसने ये क्या चाहता था कि कैथोलिक मत के ही लोग इस पद, ये पद प्राप्त करें, परंतु जेम्स द्वितीय ने इस एक्ट को समाप्त करने का निर्णय लिया। दूसरी ओर संसद ने राजा के इस निर्णय का विरोध किया। राजा ने क्रोधित होकर संसद को भंग कर दिया। उसने कैथोलिकों को सरकारी पदों पर नियुक्त करना आरंभ कर दिया। फलस्वरूप इंग्लैंड की संसद जेम्स द्वितीय के विरुद्ध हो गई। तो फ्रेंड्स इसने क्या किया था, क्या मेन कमी, मेन कारण क्या था इस क्रांति का, कि इसने टॉप के जो भी पद थे उन पर कैथोलिक मत के अनुयायियों की नियुक्ति शुरू कर दी थी। यही कारण था इस क्रांति। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, इंग्लैंड में टेस्ट एक्ट कब पारित हुआ था? सोलह सौ तिहत्तर में, और बाद में जेम्स द्वितीय ने इसको समाप्त करने का प्रयास किया था। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, जेम्स द्वितीय ने धार्मिक स्वतंत्रता पत्र जारी किया था, कब जारी किया था? सोलह सौ सतासी में धार्मिक स्वतंत्रता पत्र जेम्स द्वितीय ने। और अगला प्रश्न देख लेते हैं, मैग्ना कार्टा पर हस्ताक्षर की, कब किए गए? बारह सौ पंद्रह में मैग्ना कार्टा। बहुत ही इंपॉर्टेंट इशू है मैग्ना कार्टा का, अगले वीडियोज में आपको बताया जाएगा। ये कॉलम मिलान करने हैं, मैग्ना कार्टा बारह सौ पंद्रह और इसी तरह अगले क्वेश्चंस में दिए गए हैं। तो ये आप देख सकते हैं इनके आंसर्स दिए गए हैं यहाँ पर, दो का ए, तीन का बी और चार का सी।
सोलह सौ तिहत्तर टेस्ट एक्ट। और गौरवपूर्ण क्रांति सभी को पता है सोलह सौ अट्ठासी में, पाँच का डी आंसर। और इसी तरह आप इनको भी मिला सकते हो, मिलान कर सकते हो। अब वन लाइनर क्वेश्चंस देख सकते हैं, देखते हैं फ्रेंड्स, इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट जेम्स द्वितीय, ये हैं वन लाइनर क्वेश्चंस, उनसे मिलते जुलते ही हैं लेकिन काफ़ी अच्छे अच्छे और अलग क्वेश्चंस भी हैं, तो सभी क्वेश्चंस को देख लेते हैं हम। इंग्लैंड की गौरवपूर्ण क्रांति कब हुई थी? ये हुई थी फ्रेंड्स सोलह सौ अट्ठासी में। जेम्स द्वितीय कब इंग्लैंड का सम्राट बना था? सोलह सौ पिचासी में जेम्स द्वितीय इंग्लैंड का सम्राट बना था। और अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, किस सम्राट के शासनकाल में इंग्लैंड की गौरवपूर्ण क्रांति हुई थी? तो ये शासक था जेम्स द्वितीय, इसके शासनकाल में इंग्लैंड की गौरवपूर्ण क्रांति हुई थी। और जेम्स द्वितीय किस मत का अनुयायी था? कैथोलिक मत का अनुयायी था। इस कारण से जो एक और मत है प्रोटेस्टेंट, प्रोटेस्टेंट क्या थे फ्रेंड्स? वो प्रोटेस्ट कर रहे थे अपने अधिकारों के लिए, उनका ही एक अलग मत का दर्जा दे दिया गया बाद में प्रोटेस्टेंट का। अगला प्रश्न देख लेते हैं। ये फ्रेंड्स, जेम्स द्वितीय इंग्लैंड का सोलह सौ पिचासी में बना था। किस सम्राट के शासनकाल में? जेम्स द्वितीय के शासनकाल में। और गौरवपूर्ण क्रांति का तत्कालीन कारण क्या था? जेम्स द्वितीय के पुत्र का जन्म। और ये पहले के एग्जाम में पूछा हुआ भी है, जेम्स द्वितीय के घर पुत्र का जन्म। क्योंकि जो प्रोटेस्टेंट मत के जो मानने वाले थे वो ये सोच रहे थे कि मैरी, इनकी पुत्री थी मैरी, जो कि प्रोटेस्टेंट मत को मानती थी, वो ही इनके बाद राजगद्दी संभालेगी। लेकिन इनके पुत्र के जन्म के बाद इनको डर हो गया कि कैथोलिक मत ही रहेगा, फ्रांस यहाँ इंग्लैंड में कैथोलिक मत का ही राज रहेगा, ये हो गया था इनके मन में। अगला प्रश्न, इंग्लैंड में कब और किस एक्ट के द्वारा कैथोलिकों पर प्रतिबंध लगाया गया? सोलह सौ तिहत्तर में टेस्ट एक्ट द्वारा प्रतिबंध लगाया गया था कैथोलिकों पर, कैथोलिक मत के जो मानने वाले थे। और अभी अभी टेस्ट एक्ट के बारे में पूरा मैंने बताया क्या प्रतिबंध था कि ये उच्च सरकारी पद नहीं प्राप्त कर सकते कोई कैथोलिक मत के, ये नियम बना दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, यह जेम्स द्वितीय ने कैंटरबरी में कितने पादरियों पर अभियोग चलाया था? ये थे सात पादरी। Next question, Duke of Argyll ने विद्रोह कब और किसके विरुद्ध किया था? सोलह सौ अठासी में जेम्स द्वितीय के विरुद्ध इसने विद्रोह किया था और अपने विद्रोहियों को का काफ़ी निर्दयता से इन्होंने दमन किया था जेम्स द्वितीय ने।
अगला प्रश्न, जेम्स विलियम कौन था? ये था जेम्स द्वितीय का दामाद, मैरी का पति था, इनकी पुत्री मैरी का पति था। और विलियम का सामना करने के लिए जेम्स कहाँ गया था? सेलिसबरी में, सेलिसबरी में गया था। और बिल ऑफ राइट्स कब पास हुआ था? सोलह सौ नवासी में बिल ऑफ राइट्स पास हुआ था। इसके बारे में भी डिटेल आपको बता। Friends, bill of bills of rights ये था एक तरह की धार्मिक सहनशीलता से संबंधित कानून था कि सभी धर्मों को सम्मान समझा जाए, उनकी, उनका सम्मान किया जाए, उनको, उनके अधिकार दिए जाएं उनको। और सोलह सौ अठासी की गौरवपूर्ण क्रांति का प्रभाव पड़ा था निरंकुश शासन का, निरंकुश शासन का अंत हो गया था। एक तरह का लोकतंत्र की पहली बार स्थापना हो गई थी विश्व में। किस घोषणा पत्र के आधार पर विलियम को इंग्लैंड का शासन सौंपा गया? अधिकार घोषणा पत्र द्वारा। जेम्स द्वितीय की छोटी पुत्री का क्या नाम था? राजकुमारी एन था इनका नाम। और जेम्स द्वितीय की मृत्यु कब हुई थी? सत्रह सौ दस में। कहाँ पर हुई थी? फ्रांस में हुई थी जेम्स द्वितीय की मृत्यु। अगला प्रश्न देख लेते हैं, जेम्स द्वितीय के समय फ्रांस का सम्राट कौन था? लुई चौदहवें, जिससे इनके घनिष्ठ संबंध भी थे जेम्स द्वितीय के लुई चौदहवें के साथ। और लुई चौदहवें के कारनामों के कारण फ्रांस की क्रांति बाद में हुई थी। सोलह सौ अठासी की क्रांति के पश्चात जेम्स द्वितीय इंग्लैंड छोड़कर कहाँ चला गया था? फ्रांस में चला गया था फ्रेंड्स ये। अगला प्रश्न, वहीं पर इनकी मृत्यु हुई थी सत्रह सौ दस में। सोलह सौ अठासी और क्यों गया था फ्रांस में? क्योंकि वहाँ पर कैथोलिक मत के अनुयायी लुई चौदहवें का राज था। लुई चौदहवें भी कैथोलिक मत को ही मानने वाला था, जेम्स द्वितीय भी रोमन कैथोलिक मत। तो फ्रेंड्स, रोमन कैथोलिक मत जो कि रूढ़िवादी प्राचीन विचारों से प्रभावित था और प्रोटेस्टेंट जो प्रोटेस्ट करके इस धर्म के अनुयायी बने थे, जो विरोध कर रहे थे इन पुराने विचारधाराओं का, वो थे प्रोटेस्टेंट मत के अनुयायी। उन्होंने उन, वो नए विचारों को प्रतिनिधित्व कर रहे थे। सोलह सौ अठासी की क्रांति के ये प्रश्न देख लेते हैं हम। हॉलैंड के सम्राट विलियम को इंग्लैंड आने का निमंत्रण किसने दिया था? एडमिरल हर-, हबर्ट ने, एडमिरल हर्बर्ट ने, हबर्ट ने दिया था ये। और विलियम कहाँ का सम्राट था? हॉलैंड का था। और इसने कहाँ, कहाँ पर राज किया? इंग्लैंड पर, क्योंकि हॉलैंड उस समय संकटों से घिरा हुआ था। और मैरी के साथ इन्होंने विवाह, मैरी इनकी पत्नी थी जो कि जेम्स द्वितीय की पुत्री थी। अगले प्रश्न देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स, प्रश्न तो कंप्लीट हो गए और आपसे क्वेश्चंस भी मैंने पूछ लिए हैं। और एक और क्वेश्चन पूछ लेता हूँ।
कि इंग्लैंड की गौरवपूर्ण क्रांति, इंग्लैंड की गौरवपूर्ण क्रांति के समय फ्रांस का सम्राट और इंग्लैंड का सम्राट कौन-कौन थे। फ्रांस के सम्राट का नाम भी लिखना है, फ्रांस का सम्राट उस समय कौन था और इंग्लैंड का सम्राट कौन था। कमेंट्स में लिख दीजिए जल्दी से। और पिछले वीडियोज़ में फ्रेंड्स अब बहुत से दोस्तों ने सही जवाब दिए हैं। मैंने पूछा था फ्रांस की क्रांति कब हुई थी और इसको यूएसए को आज़ादी कब मिली थी। ये क्वेश्चंस मैंने आपसे कमेंट्स के लिए किए थे, आप सभी ने सही जवाब दिए हैं। यूएसए को आज़ादी मिली थी जुलाई 1776 में और फ्रांस की क्रांति हुई थी सत्रह सौ नवासी में, चार जुलाई डेट थी फ्रेंड्स, चार जुलाई थी इसकी। और फ्रांस की क्रांति हुई थी चौदह जुलाई को। फ्रांस अपना बेस्टिल डे बना बनाता है, एक तरह का स्वतंत्रता दिवस ही। और आपके कमेंट हैं फ्रेंड्स, मोहम्मद सईद के बहुत सारे कमेंट आए हैं। उसके बाद झारखंड से विकास सिंह कुमार हैं, उसके बाद राजकुमार भारद्वाज हैं, अल्ताफ़ रजा हैं, बसंत खेवरिया हैं, और उसके बाद हैं अनिल कुमार यादव के मैसेजेस हैं, फिर संदीप कुमार हैं, बसंत खेवरिया हैं, अल्ताफ़ राजा हैं। तो फ्रेंड्स आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कीजिए व्हाट्सएप ग्रुप और फेसबुक ग्रुप्स में। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।